Hi I am Aryan. आइए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। हम लोगों ने पिछले क्लास में सीखा टेंस या काल क्या है, टेंस कितने प्रकार है। टेंस के तीन प्रकार है, प्रेजेंट टेंस, फ्यूचर टेंस और पास्ट टेंस। आज हम सीखने जा रहे हैं प्रेजेंट टेंस। प्रेजेंट टेंस के चार प्रकार है, प्रेजेंट इंडेफिनिट या सिंपल प्रेजेंट टेंस, सेकेंड है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस, थर्ड है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस और फोर्थ है प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस। चारों प्रकार में प्रेजेंट टेंस का हम आज इंडेफिनिट वाला रूप सीखने जा रहे हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है present indefinite tense. Present tense का पहला रूप, जिसकी पहचान है ता है, ती है, ते है, ता हूँ, ती हूँ, यानी किसी भी सेंटेंस में जिसमें वर्ब में ता, ते, ती आता हो, जैसे जाता, खाता, पीता। प्रेजेंट इंडेफिनिट या सिंपल प्रेजेंट टेंस का फॉर्मूला है, सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे, उसके बाद वर्ब का पहला रूप यानी वर्ब वन, उसके बाद एस या ई एस, उसके बाद ऑब्जेक्ट और कुछ नहीं। जहाँ ऑब्जेक्ट रहेगा वहीं ऑब्जेक्ट लगाएंगे और जहाँ नहीं रहेगा वहाँ फॉर्मूला और भी छोटा है, subject plus verb plus S या ई एस और कुछ नहीं। तो हमें याद रखना है एस या ई एस क्या है और कहाँ लगेगा। एस या ई एस आपका वर्ब में लगेगा। किसी भी वर्ब जैसे खाना का इंग्लिश होता है ईट, ईट में एस लगा सकते हैं ईट, पर ये कहाँ लगेगा? कुछ ही सब्जेक्ट में एस या ई एस लगेंगे, सभी में नहीं लगेंगे। आपको बता देते हैं। आई, वी, यू, दे, इसमें एस या ई एस नहीं लगेगा। ही, सी, नेम, इट, ये सब्जेक्ट आगे रहे तो आपका वर्ब में एस या ई एस लगेगा। और आपको ये याद रखना है, जिस वर्ब के लास्ट में O, S, S H, C H, Z और एक्स रहे, वहीं पर आपका वर्ब के लास्ट में ई एस लगेगा और बाकियों के साथ सिर्फ एस लगेगा। जैसे एक वर्ब या एक वर्ड है जियो गो, गो जियो में ओ लास्ट है इसलिए इसमें ई एस लगेगा, जी ओ ई एस गोज बन जाएगा। जैसे F I x fix, fix में एक्स लास्ट है इसलिए इसमें भी फिक्सेस ई एस हो लग जाएगा। और एक लेते हैं C A T C H catch, इसमें भी सी एच लास्ट में है जो हम पहले ही बताएं आपको, इसमें भी ई एस लगेगा, कैचेस हो जाएगा। उसी तरह जिस वर्ड के लास्ट में O, S, S H, C H, Z, X आदि इत्यादि हो तो उसमें आपको ई एस लगाना है और बाकियों के साथ एस लगाना है। हाँ, जिस सब्जेक्ट में आई वी यू दे हो वहाँ एस या ई एस कुछ भी नहीं लगेगा और जिस सब्जेक्ट में ही सी नेम इट हो तो उसमें एस या ई एस वर्ब के लास्ट में लगेगा।
अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं, सेंटेंस बनाना सीखते हैं। अफर्मेटिव सेंटेंस से शुरुआत करते हैं। तो फॉर्मूला क्या था? फॉर्मूला था सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब वन, उसके बाद एस I S और उसके बाद ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट रहेगा भी और नहीं भी रह सकता है बहुत सारे सेंटेंस में। और इसकी पहचान थी ता है, ती है, ते है, ताहूँ, ती हूँ। तो हम एक सेंटेंस लेते हैं, जैसे मैं खाता हूँ। तो मैं खाता हूँ का English सेंटेंस बनाते हैं। रूल्स देखते हैं। रूल्स में सबसे पहले फॉर्मूला में सबसे पहले सब्जेक्ट है। मैं का सब्जेक्ट यानी English आई हुआ, सब्जेक्ट मैं का आई हुआ। उसके बाद वर्ब को लिखेंगे, फॉर्मूला में दिया हुआ है ऊपर में देखिए वर्ब वन। खाना, खाना का ईट होता है, ईट लिखें। उसके बाद आपको ये याद रखना है कि आई we you दे के साथ वर्ब में एस I S नहीं लगता है। और यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है, मैं खाता हूँ का बन गया आपका सेंटेंस I eat. आपको ये याद रखना है प्रेजेंट Indefinite Tense ताहे तीहे रहता है, जिसमें खाता है, पीता है, जाता है। इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है, बहुत ही छोटा सेंटेंस है। सब्जेक्ट को लिख देना है, उसके बाद वर्ब को लिखना है, उसके बाद एस I S कुछ में लगेंगे और कुछ में नहीं लगेंगे। एक ऑब्जेक्ट वाला सेंटेंस देख लेते हैं, जैसे मैं आम खाता हूँ, एक नॉर्मल सा सेंटेंस है, मैं आम खाता हूँ। इसको बनाने के लिए कुछ नहीं करना था, सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे, मैं का आई हुआ, उसके बाद वर्ब लिखेंगे, खाना का ईट हुआ, उसके बाद S I E S I V U they के साथ नहीं लगता है तो इसमें नहीं लगेगा। उसके बाद ऑब्जेक्ट लिखेंगे, क्या खाता हूँ, आम, आम यहाँ ऑब्जेक्ट है तो आई ईट मैंगो हो जाएगा। आम का English मैंगो हुआ। हम लोगों ने यहाँ बिना ऑब्जेक्ट वाला सेंटेंस जैसे मैं खाता हूँ आई ईट, और ऑब्जेक्ट वाला सेंटेंस मैं आम खाता हूँ आई ईट मैंगो, दोनों ही बना लिया। हम लोगों ने सीख लिए कि बिना ऑब्जेक्ट वाला सेंटेंस और ऑब्जेक्ट वाला सेंटेंस। एक और सेंटेंस देखते हैं, तुम जाते हो। तो सबसे पहले फॉर्मूला देखेंगे। फॉर्मूला में सबसे पहले सब्जेक्ट होगा। तो यह सब्जेक्ट क्या है? सब्जेक्ट क्या होता है? मैं, तुम, आप, मतलब कोई पर्सन या व्यक्ति, जो हम, तुम, ये, वो, यही सब सब्जेक्ट है। तो यहाँ पर क्या है? तुम, तुम का English होगा यू। उसके बाद वर्ब लिखना है फॉर्मूला के अनुसार। वर्ब क्या है? आना जाना, खाना पीना, हंसना। यहाँ पर वर्ब क्या है? जाते हो यानी जाना, जाना का English गो होगा, यू के बाद गो लिखे। उसके बाद फॉर्मूला में क्या है? एस या ई एस लगाना है। आई we you दे के साथ एस या ई एस नहीं लगता है, तो यहाँ पर क्या था? यू है, यू के साथ एस या ई एस नहीं लगाएंगे। उसके बाद क्या लिखना है? ऑब्जेक्ट। यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है, तो मेरा सेंटेंस बन गया तुम जाते हो का you go.
ऑब्जेक्ट वाला देख लेते हैं। जैसे तुम घर जाते हो तो सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे, तुम का यू हुआ, उसके बाद वर्ब लिखेंगे। वर्ब क्या है? कोई भी काम, आना जाना, खाना पीना। तो यहाँ क्या है? जाना, जाना का गो हो गया। उसके बाद यहाँ क्या था फॉर्मूला में? एस आई एस, जो इसमें नहीं लगेगा, आई we you दे के साथ। उसके बाद क्या है? ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट मतलब कहाँ जाते हो? घर। घर का इंग्लिश होगा होम, यहाँ ऑब्जेक्ट हुआ होम। You go home, तुम घर जाते हो का इंग्लिश बन गया सेंटेंस you go home. एक और सेंटेंस रहा, हम पढ़ते हैं। फॉर्मूला में सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है। सब्जेक्ट क्या है? कोई भी पर्सन, ये वो, हम, तुम। यहाँ हम है, हम का इंग्लिश हुआ वी। उसके बाद वर्ब लिखना है। वर्ब मतलब कोई भी काम, आना जाना, खाना पीना, हंसना। तो यहाँ क्या है? पढ़ना। पढ़ना का होगा रीड, वी के बाद रीड लिखें। उसके बाद क्या करना है? एस आई एस लगाना है, जो आई we you दे के साथ नहीं लगता है। यहाँ क्या है? वी है, यहाँ एस आई एस नहीं लगेगा। उसके बाद ऑब्जेक्ट लगाना है, यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है, तो मेरा सेंटेंस बन गया हम पढ़ते हैं का we read. अगर सेंटेंस हो हम किताब पढ़ते हैं, तो सबसे पहले सब्जेक्ट लिखते हैं। सब्जेक्ट हम का वी लिखा था। उसके बाद वर्ब लिखेंगे, वर्ब पढ़ना का रीड होगा। उसके बाद ऑब्जेक्ट लिखेंगे, ऑब्जेक्ट बुक होगा, वी रीड बुक। हम किताब पढ़ते हैं का सेंटेंस बन गया वी रीड बुक. और एक सेंटेंस है जिसमें एस आई एस नहीं लगता है, वह है वे उन्हें, जिसका इंग्लिश होता है दे। तो आइए बनाते हैं एक और सेंटेंस, वे दौड़ते हैं। तो सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे, वे का हुआ they, T H E Y. उसके बाद वर्ब लिखेंगे, दौड़ना का हुआ रन, दे रन। इसमें एस आई एस नहीं लगेगा और यहाँ कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं है, तो मेरा सेंटेंस बन गया वे दौड़ते हैं, दे रन। तो दोस्तों अभी तक हम लोगों ने सीखा आई, वी, यू, दे, ये सब सब्जेक्ट हो तो वर्ब में एस आई एस नहीं लगता है। अब हम सीखने जा रहे हैं ही, सी, नेम, इट. अगर ये सब्जेक्ट में हो तो वर्ब के साथ एस या ई एस लगेगा, और कैसे लगेगा वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि एस या ई एस कहाँ लगाना है। तो दोस्तों अभी तक हम लोगों ने सीखा प्रेजेंट Indefinite Tense, जिसमें ता ते ती हो, जैसे जाता है, खाता है, तो इसके अफर्मेटिव सेंटेंस में एस या ई एस लगता है।
तो मेरा पहला सेंटेंस है, वह खाता है। फॉर्मूला के अनुसार सबसे पहले क्या लिखना है? सब्जेक्ट लिखना है। सब्जेक्ट क्या होता है? कोई भी पर्सन, हम, तुम, ये, वो या कोई भी नाम। तो यहाँ पर क्या है? वह। वह का इंग्लिश होगा ही। अगर लड़का है तो ही होगा, अगर लड़की है तो सी होगा। ओके, यहाँ पर वह खाता है तो पता चल रहा है कि लड़का है, इसलिए यहाँ ही लिखते हैं। ओके, वह खाता है तो वह सब्जेक्ट है जिसका इंग्लिश ही हुआ। उसके बाद क्या है फॉर्मूला में? वर्ब है। वर्ब क्या है? कोई भी काम, खाना पीना, आना जाना। यहाँ पर क्या है? खाना। खाना का इंग्लिश क्या होगा? ईट। ही के बाद क्या लिखेंगे? ईट। उसके बाद क्या लिखना है? फॉर्मूला में एस या ई एस लगाना है। तो यहाँ क्या है? ईट है। ईट का स्पेलिंग ई ए टी। हमें पता है, हमें रूल्स में पता है कि आई we you दे के साथ एस या ई एस नहीं लगता है। किसके साथ लगता है? ही सी नेम it के साथ एस या ई एस लगता है। तो यहाँ पर पहला वर्ड क्या है? ही है, यानी यहाँ वर्ब में एस या ई एस लगाना है। हमें पता है, रूल्स में लिखा हुआ है कि जिस वर्ब के लास्ट में O, S H, S, C H, Z और एक्स रहे तो उस वर्ब के लास्ट में ई एस लगता है और बाकी के साथ एस लगता है। तो यहाँ वर्ब क्या था? ई ए टी। यहाँ लास्ट में क्या है? टी है, यानी यहाँ पर ई एस नहीं लगाना है, सिर्फ एस लगाना है। तो ही के बाद इट्स एस लगाएं, इट्स हो गया। उसके बाद आपको ये याद रखना है, ही में एस या ई एस लगता है पर वर्ब के बाद लगता है, यानी he it E A T, T वाले जगह के बाद एस लगाना है। यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है तो मेरा सेंटेंस बन गया वह खाता है का ही इट्स. आपको ये याद रखना है, अगर सेंटेंस है वह खाता है तो इसका सेंटेंस बना ही इट्स. यहाँ वह खाता है से पुरुष जाति का बोध हो रहा है, इसलिए पुरुष के लिए ही लगाएंगे, यानी लड़का के लिए ही लगाएंगे। अगर सेंटेंस होता वह खाती है तो सेंटेंस से ही पता चल रहा है किसी लड़की के लिए या सेंटेंस लगाया जा रहा है, बोला जा रहा है, या महिला जाति के लिए बोला जा रहा है, तो वह खाती है, वह यहाँ पर ही ना लगा के सी लगाएंगे और सेंटेंस बनेगा सी इट्स. अभी तक हम लोगों ने देखा बिना ऑब्जेक्ट वाला सेंटेंस। अब ऑब्जेक्ट वाला सेंटेंस देख लेते हैं। तो मेरा सेंटेंस है वह फल खाता है। तो सबसे पहले वह का इंग्लिश लिखेंगे जो कि सब्जेक्ट है। सब्जेक्ट क्या होता है? कोई भी पर्सन, हम, तुम, ये, वो या वह। तो यहाँ पर वह का इंग्लिश ही होगा, क्योंकि यहाँ खाता है से पता चल रहा है कि किसी लड़का या पुरुष के लिए बोला जा रहा है। तो सबसे पहले ही लिख दिए।
उसके बाद फॉर्मूला हम देखेंगे, सब्जेक्ट सबसे पहले था, ही हुआ। उसके बाद वर्ब लिखना है। वर्ब क्या है? कोई भी काम, खाना पीना, आना जाना। तो यहाँ पर वर्ब क्या है? खाना। खाना का english क्या होगा? ईट। ही के बाद ईट लिखेंगे। उसके बाद फॉर्मूला में एस या ई एस लगाना है, आपको याद रखना है। ही सी नेम it के साथ एस या ई एस लगता है, तो यह वर्ब में एस या ई एस लगेगा। तो यहाँ क्या था verb? Eat, E A T, यानी लास्ट में क्या है? टी है, यानी यहाँ पर एस लगेगा। हमें याद है ओ एस जेड एक्स, इन सब के साथ जितना आपको दिख रहा है स्क्रीन पर, इन सब के साथ ई एस लगता है। यहाँ पर क्या है? टी, यानी ये बाकी बचा हुआ है, यहाँ पर एस लगेगा। तो बन गया है ही इट्स. अब क्या है मेरा सेंटेंस बच गया जो ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्या था? फल। फल का english फ्रूट। मेरा सेंटेंस बन गया। मेरा सेंटेंस बन गया, वह फल खाता है, ही it's fruit. अगर मेरा सेंटेंस है वह फल खाती है, तो मेरा सेंटेंस बनता सी it's fruit. वह का प्रयोग ही सी दोनों के लिए करते हैं। अगर वह लड़का हो तो ही, अगर वह लड़की हो तो सी। एक और सेंटेंस ले लेते हैं, राहुल जाता है। फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले सब्जेक्ट होगा। यह सब्जेक्ट क्या है? कोई भी नाम। यह नाम क्या है? राहुल। राहुल का राहुल ही english में होगा, राहुल लिख दिया। उसके बाद वर्ब है फॉर्मूला में। वर्ब क्या होता है? आना जाना, खाना पीना। यहाँ पर क्या है? जाना। राहुल के बाद जाना का english गो लिख दिए, राहुल हुआ, उसके बाद गो हुआ। उसके बाद हमें याद रखना है ही सी नेम it के साथ वर्ब के लास्ट में एस या ई एस लगता है। तो यहाँ क्या है? नाम है राहुल, तो यहाँ वर्ब के लास्ट में एस या ई एस लगेगा। तो अब हमें ये पता करना है कि यहाँ एस लगेगा या ई एस लगेगा। हमें पता है O S H C H Z X आदि के साथ वर्ब के लास्ट में ई एस लगता है। तो यहाँ क्या है वर्ब? जी ओ, यानी यहाँ ओ है, यहाँ पर लास्ट में ई एस लगेगा।
तो जी ओ गो में ई एस लगा दिए, गोज बन गया, मेरा सेंटेंस बन गया, राहुल जाता है का राहुल गोज। यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है तो सेंटेंस है राहुल गोज। एक और सेंटेंस बना लेते हैं, वह दौड़ती है। तो सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे, वह दौड़ती है। यहाँ पुरुष नहीं लड़की के लिए प्रयोग लाया जा रहा है, तो यहाँ ही नहीं सी लगेगा। तो सब्जेक्ट सी लिखें। उसके बाद वर्ब लिखेंगे, वर्ब है दौड़ना, दौड़ना का english हुआ रन। देखेंगे फॉर्मूला में ही सी नेम it के साथ एस I S लगता है, तो यहाँ वर्ब के लास्ट में एस I S लगेगा।
तो हमें पता है O S S H C H Z X आदि हो वर्ब के लास्ट में तो ई एस लगता है। यहाँ वर्ब क्या है, दौड़ना का रन, आर यू एन, यहाँ एन लास्ट में है, यानी यहाँ पर एस लगेगा, ई एस नहीं लगेगा। तो रन के लास्ट में सिर्फ एस लगा दिए, मेरा सेंटेंस बन गया। वह दौड़ती है का सेंटेंस बन गया सी रन्स। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अभी तक हम लोगों ने सीखा ता है, ती है, ते है का फॉर्मूला वाइज, बहुत सारे फॉर्मूला थे, एस या ई एस था और बहुत सारे न जाने क्या क्या। अब हम इजी ट्रिक में सीख लेते हैं कि कैसे बनाना है। जैसे आई वी यू दे के साथ एस या ई एस नहीं लगता है, तो हम ता है, ती है, ते है के लिए बना रहे हैं। जैसे जाता, खाता, पीता, तो आई वी यू दे के लिए सिंपल सा ट्रिक सीख लेते हैं। जैसे मैं जाता हूँ, मैं का English लिखेंगे आई और जाना का गो, बन गया मैं जाता हूँ का आई गो। तुम जाते हो या आप जाते हो, दोनों के लिए लिखेंगे यू और जाना का गो, you go बन गया। हम जाते हैं, हम का English लिखेंगे वी और जाना का गो, we go हो गया। और लास्ट वाला है वे जाते हैं, वे का English लिखना है दे और जाना का गो, दे गो बन गया। आपको ये याद रखना है आई वी यू दे यानी मैं, तुम, हम और वो, इन सब के साथ एस या ई एस नहीं लगता है। ता ते ती वाले सेंटेंस रहे और स्मॉल में रहे तो आपको वैसे ही उतार देना है। जैसे मैं जाता हूँ का मैं का आई, जाना का गो, और कुछ भी नहीं करना है। अब आते हैं ही सी नेम it वाले सब्जेक्ट में, जिसमें वर्ब के लास्ट में एस ई I S लगता है, यानी कोई भी काम के लास्ट में एस ई I S लगता है। और आपको पता होना चाहिए S, C H, S H, X, Z और ओ रहे तो इन सब के लास्ट में ई एस लगाना, और बाकी बचे लास्ट में जैसे बी रहे, सी रहे, डी रहे, एफ रहे, जी रहे, इन सब सभी के साथ लास्ट में एस लगाना है। जैसे वर्ब यानी काम है जाना, जाना का होता है गो, अगर ये आई वी यू दे के साथ होता है तो इसमें एस ई I S नहीं लगता, और ये ही सी नेम it के साथ होता है तो इसमें एस ई I S लगेगा। तो क्या लगेगा, ओ है, ओ फॉर्मूला में क्या था, ओ में ई एस लगेगा। तो देखते हैं जी ओ गो, गो यानी ओ के बगल में क्या लगाना है, ई एस, मतलब जाना होता है। और जी ओ के साथ ई एस लगाएं तो बन गया गोज। और R E A D read मतलब होता है पढ़ना, यहाँ लास्ट में क्या है, डी है, तो डी के साथ एस लगाएंगे बन गया रीड्स, इसका मतलब भी पढ़ना ही होगा। और एक वर्ड देख लेते हैं, रन मतलब दौड़ना होता है, अगर इसके लास्ट में एस लगा दिए तो बन गया रन्स। तो ही सी नेम it का देख लेते हैं सेंटेंस, तो बना लेते हैं ही सी नेम it का, वह जाता है, वह का होगा ही और जाना का गो।
वह जाती है, वह का होगा सी, यहाँ लड़की के लिए सी और जाना का गो। राम जाता है, राम कोई नाम है, पहले राम लिखेंगे, उसके बाद जाना का होगा गो। अब हम लोग को देख लेना है सभी गो में क्या लगाना, ओ है, यानी यहाँ ई एस लगेगा। क्यों लगेगा ई एस? क्योंकि ये ही सी नेम it के साथ ई एस या एस लगता है। यहाँ ओ है, ओ के साथ ई एस लगता है, आपको रूल्स में बता दिए हैं। तो वह जाता है का गो में सिर्फ ई एस लगा देंगे, ही गोज बन गया। वह जाती है का सी गो, गो में ई एस लगा देंगे, सी गोज बन गया। राम जाता है का राम गो, गो में ई एस लगा दिए, राम गोज बन गया। आपको एक और ट्रिक याद रखना है, कुछ जगहों पर एस लगता है, जैसे आर यू एन या एन रहा तो एस लगेगा। कुछ जगहों पर ई एस लगता है, जैसे जी ओ गो या ओ रहा तो ई एस लगेगा। और कुछ जगहों पर आई ई एस लगता है, जैसे एफ एल वाई फ्लाई मतलब उड़ना होता है, या वाई को हटा के आई ई एस लगता है, F L I E S flies मतलब उड़ना होगा। आपको बता दें जब भी आई ई एस लगता है वाई को हटा के लगता है। जैसे मेरा एक शब्द है T R Y try, try में टी आर लिखेंगे, वाई को हटा देंगे और आई ई एस लिख देंगे, T R I E S try, try मतलब कोशिश करना। तो आपको दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, और तब तक के लिए बाय, टाटा। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ ताते ती है का निगेटिव सेंटेंस नहीं वाले, जैसे मैं नहीं जाता हूँ, मैं नहीं खाता हूँ। तब तक के लिए बाय।
वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।